Hello everyone, welcome back to LearnKaro classes. This is Anushka, your mentor. And आज के लेक्चर की बात करें तो आज का लेक्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो हमारा चैप्टर चल रहा था Molecular Basis of Inheritance, आज हम उस चैप्टर के बिल्कुल लास्ट पार्ट में हैं। यानी कि आज हमें जो करना है, आज हम चैप्टर के कुछ लास्ट के टॉपिक्स पढ़ेंगे जिसमें हम लैक ऑपेरॉन कवर करेंगे, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट कवर करेंगे और इसी के साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के बारे में भी सीखेंगे। तो यूनिट चल रही है हमारी genetics and evolution and chapter molecular basis of inheritance. आज का लेक्चर लेस लास्ट है, थ्योरी लेक्चर है। इसके बाद हम एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे एंड एमसीक्यू के बाद हम हमारा अगला चैप्टर इवोल्यूशन स्टार्ट कर देंगे। तो बुक के अकॉर्डिंग चैप्टर नंबर सिक्स है ये और मैं अनुष्का, मैं आपके बायोलॉजी डोमेन की क्लासेस लेती हूँ जहाँ पर आपको थ्योरी और एमसीक्यू में दोनों कवर करवाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले करना क्या है, चैनल पे पहली बार हो तो यहाँ पे आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, उन्हें बताना है कि यूट्यूब पे डेली क्लासेस चलती हैं CUET 2023 के लिए, जहां हम आपके तीनों सेक्शन कवर करवाते हैं, फिर चाहे वो लैंग्वेज हो, आपका डोमेन हो या फिर general test, तीनों सेक्शन यहाँ कवर करवाए जाते हैं। इसी के साथ telegram channel, टेलीग्राम पे जाओगे, सर्च करना CUET by Gokul Chhabra के नाम से आपको मिल जाएगा चैनल, और इस चैनल को फटाफट से ज्वाइन कर लेना क्योंकि यहाँ पे जितना इन्फॉर्मेशन आपसे रिलेटेड है, आपकी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है, फॉर्म फिलिंग वगैरह, वो सब कुछ आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाता है। तो फटाफट से इस चैनल को ज्वाइन कर लेना है आपने। और हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहला जो टॉपिक आता है हमारे पास, सबसे पहला टॉपिक है हमारे पास रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन। इस टॉपिक को समझना कि इम्पॉर्टेंट क्यों है। देखो, जब हमने चैप्टर पढ़ना शुरू करा था ना, एक सीरीज में चीज़ें चली थी। जैसे सबसे पहले हमने डीएनए के बारे में पढ़ा, फिर हमने रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन पढ़ा। ये हमने पूरा एक प्रोसेस पढ़ा किस तरह से चलता है। अब ये थोड़ा सा ट्विस्ट है क्योंकि यहाँ पे ये जो जीन एक्सप्रेशन है, मतलब यही एमआरएनए का फॉर्मेशन, ट्रांसक्रिप्शन की ही बात कर रहे हैं, इसको आप रेगुलेट करवा सकते हो। जो आपके पास डीएनए से इंफॉर्मेशन है उसे प्रोटीन तक भेजने पे किस किस स्टेप पे आप उसे कंट्रोल कर सकते हो, यही क्या कहलाता है हमारे पास, रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन हम इसे बोलते हैं। अच्छा, जनरली अगर हम बात करें, किसी भी सेल को ले लो, माइक्रोस्कोपिक सेल ले लो, ह्यूमन की सेल ले लो, हर एक सेल के पास दो चीज़ें होती हैं। आप बोल सकते हो हर एक सेल के पास ना दो तरीके के जीन्स होते हैं। एक को हम बोलते हैं हाउस कीपिंग जीन्स और एक को हम बोलते हैं लग्जरी जीन्स।
अब देखो दोनों में फ़र्क क्या है। जनरली बात करें कोई भी सेल है, हर एक सेल जो है रेस्पिरेशन करेगी, एनर्जी का प्रोडक्शन करेगी, तो यानी कि जो एंजाइम्स उसे चाहिए रेस्पिरेशन करने के लिए, एनर्जी का प्रोडक्शन करने के लिए, वो तो हर एक सेल को चाहिए ही चाहिए। फिर चाहे वो हमारी नर्व सेल हो, कार्डियक सेल हो, किडनी की सेल हो, हर एक को ये सारे के सारे एंजाइम चाहिए। तो उन एंजाइम को बनाने वाला जीन हर एक सेल में रेगुलेट अपना काम करता रहेगा, चलता रहेगा। तो वो आ गए हाउसकीपिंग में। लेकिन लग्जरी जीन्स कौन से हैं? लग्जरी जीन्स वो जीन्स हैं जिसकी वजह से हम बोलते हैं कि कोई सेल कार्डियक सेल है या कोई सेल हमारी नर्व सेल है, यानी कि सेल को जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है वो कौन प्रोवाइड करता है? लग्जरी जीन। तो हाउसकीपिंग जीन हर एक सेल में प्रेजेंट है। अगर हम बात करें तो उस सेल के अंदर जितना बेसिक फंक्शन है वो सब कुछ कवर कर रहे हैं। लेकिन लग्जरी जीन कैसे हैं? जब ज़रूरत पड़ेगी तभी एक्टिवेट होंगे और वो स्पेशल जीन जिसकी वजह से आप कार्डियक सेल को कार्डियक सेल, नर्व सेल को नर्व सेल बोलते हो। तो यहाँ पे बात करें हमारे पास यही आता है। अब देखो लग्जरी जीन है ना जो कभी-कभी एक्सप्रेस कर रहे हैं, कंडीशंस में एक्सप्रेस कर रहे हैं, तो इन्हीं का हम रेगुलेशन करते हैं, इन्हीं का हमें कंट्रोल पड़ना होता है, क्योंकि हाउसकीपिंग जीन तो हमें चाहिए ही चाहिए। ये काम करेंगे तभी सेल का जो एक बेसिक फंक्शन है वो चल पाएगा। लग्जरी जीन रेगुलेशन करना पड़ता है, इन्हीं जीन के रेगुलेशन के लिए हम पढ़ते हैं regulation of gene expression. The genes in a cell are expressed to perform a particular function और सेट ऑफ फंक्शन। एक पर्टिकुलर फंक्शन को करने के लिए जो जीन चाहिए, जैसे चाय बनाने के लिए अगर हम बात करें तो क्या-क्या चाहिए होता है? चीनी चाहिए, पत्ती, पानी, दूध, अदरक, चलो सर्दी के टाइम पे ये इंग्रेडिएंट चाहिए, मतलब चाहिए तो सारे चाहिए वरना नहीं चाहिए। तो उसी तरीके का कुछ हमें देखने को मिलता है प्रोकैरियोट्स में, जहाँ पे हमें सेट ऑफ जीन देखने को मिलता है कि इन जीन का एक्सप्रेशन चाहिए तो साथ में चाहिए, वरना एक का भी नहीं चाहिए। For example an enzyme called beta galactosidase, यहाँ से ध्यान से पढ़ना, लैक ओपेरन का इंट्रोडक्शन है। An enzyme called beta galactosidase synthesized by E coli is used to catalyze the hydrolysis of disaccharide lactose into galactose and glucose. अब देखो ई कोलाई के पास एक एंजाइम बनता है जिसे हम बीटा गैलेक्टोसाइडेज बोलते हैं। अब ये जो एंजाइम है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, ये चाहिए कब होगा? जब मीडियम में लैक्टोज प्रेजेंट होगा, यानी कि अगर ई कोलाई के आसपास लैक्टोज है, ई कोलाई लैक्टोज पे फीड कर रहा है, तभी ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज चाहिए ताकि लैक्टोज को तोड़ा जाए, गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज बनाया जाए।
Which the bacteria use as a source of energy. Hence, if the bacteria do not have lactose around them, be utilized for energy source, they would no longer require the synthesis of enzyme beta galactosidase. अब अगर बैक्टीरिया के मीडियम में लैक्टोज नहीं है, तो जब लैक्टोज ही नहीं है तो लैक्टोज को तोड़ने वाला एंजाइम बनाने में, एनर्जी बर्बाद करने में क्या फ़ायदा, तो वो एंजाइम्स नहीं बनाता। देयरफॉर इट इज़ मेटाबॉलिक, इसीलिए हम बोलते हैं मेटाबॉलिक फिजियोलॉजिकल एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं जो रेगुलेट करती हैं इन्हीं लग्जरी जीन का एक्सप्रेशन। अब अगर हम बात करें तो यूक्रियोट्स में बहुत से लेवल हैं जहां पर आप रेगुलेट करवा सकते हो, लेकिन प्रोक्रियोट्स में बात करें क्योंकि कंपार्टमेंट नहीं है, न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म अलग-अलग नहीं है, सब कुछ एक ही जगह प्रेजेंट है, तो वहाँ रेगुलेशन थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है, जनरली ज़रूरत भी नहीं पड़ती। लेकिन यूक्रियोट्स की बात करें जो इतना ऑर्गेनाइज है, इस पर्टिकुलर में हमें रेगुलेशन करवाना पड़ता है। तो रेगुलेशन देखेंगे कि आप जीन को किस किस स्टेज पे कंट्रोल कर सकते हो कि भाई अभी एक्सप्रेशन करना है और अभी एक्सप्रेशन नहीं करना। और जब भी मैं आपसे बात करूं एक्सप्रेशन की, तो एक्सप्रेशन का मतलब ध्यान रखना कि यहाँ पर एक्सप्रेशन का मतलब कि यहाँ पर डीएनए से क्या बन रहा हो, एमआरएनए। एक्सप्रेशन का मतलब क्या है, एमआरएनए का फॉर्मेशन, ये आपको ध्यान रखना है। तो बात करते हैं किस किस लेवल पे कर सकते हैं। पहला आप कर सकते हो ट्रांसक्रिप्शनल लेवल पे। ट्रांसक्रिप्शन जब चलता है, जब एमआरएनए फॉर्मेशन हो रहा होता है, उसी टाइम पीरियड पे रोक दो, फॉर्मेशन ही ना होने दो, पहली जगह कंट्रोल आ गया। दूसरा आता है प्रोसेसिंग लेवल। प्रोसेसिंग लेवल कि मान लो ट्रांसक्रिप्शन हुआ है, एमआरएनए बना है, एमआरएनए का किया जाएगा पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन, यानी कि इंट्रॉन्स को रिमूव करवाया जाएगा। उसी लेवल पे रोक दो काम, एमआरएनए बनाया वहीं का वहीं रोक दो कि अभी स्प्लाइसिंग नहीं करवाते, ज़रूरत नहीं है। तीसरा कर सकते हो transport of mRNA from the nucleus to cytoplasm. अब क्योंकि यूक्रियोट्स हैं तो कंपार्टमेंट प्रेजेंट है और न्यूक्लियस के अंदर बन रही चीज़ है, एक्सप्रेशन कंप्लीटली कहाँ देगी जाके, साइटोप्लाज्म में, तो रास्ता रोक दो। ये सिर्फ चीज़ें ऐसी हैं जिससे आप रेगुलेट करवा सकते हो। और फोर्थ है ट्रांजिशनल लेवल। अब आप कहोगे ये तीन तो समझ आए, लेकिन ट्रांजिशनल लेवल क्या है? ट्रांजिशनल का मतलब प्रोटीन, यानी कि एक्सप्रेशन कंप्लीट हो चुका है, तो प्रोटीन बनने के बाद भी प्रोटीन की पैकेजिंग आती है। कई बार प्रोटीन की पैकिंग अगर ख़राब हो गई तो वहाँ पर भी ट्रांजिशनल लेवल पे हम एक्सप्रेशन रोक सकते हैं। खैर ये जो टॉपिक है ये आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन ट्रांजिशनल लेवल था तो यहाँ पे प्रोटीन की पैकेजिंग से रिलेटेड आ जाता है।
तो अगर हम बात करें प्रोकैरियोट्स में, यूकैरियोट्स में हमने देखा कि यूकैरियोट्स में हम चार पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पे आप कंट्रोल कर सकते हो, रेगुलेट कर सकते हो किसी भी जीन का एक्सप्रेशन। लेकिन प्रोकैरियोट्स में बात करें, control of the rate of transcriptional initiation is predominant site for control of gene expression. तो जनरली अगर हमें प्रोकैरियोट्स में करना है कंट्रोल तो ट्रांसक्रिप्शनल के टाइम पे ही हम कर सकते हैं, ट्रांसक्रिप्शन के टाइम पे ही कंट्रोल कर सकते हो। क्योंकि अगला देखो, ट्रांसक्रिप्शन यहाँ पे जब होता है प्रोकैरियोट्स में तो एमआरएनए जो बनता है वो पूरी तरह से तैयार होता है। यहाँ प्रोकैरियोट्स के एमआरएनए में कोई इंट्रॉन्स, एक्सॉन्स प्रेजेंट नहीं होते, पूरा फंक्शनल है। तो प्रोकैरियोट्स में आप प्रोसेसिंग लेवल पे तो नहीं कर सकते रेगुलेशन। फिर एक और चीज़ पढ़ी थी कि प्रोकैरियोट्स में तो कपल रिएक्शन चलता है, यानी कि ट्रांसलेशन ख़त्म भी नहीं होता और यहाँ सॉरी ट्रांसक्रिप्शन ख़त्म भी नहीं होता और ट्रांसलेशन स्टार्ट हो जाता है, दोनों प्रोसेस साथ साथ है। तो आप यहाँ पर भी नहीं कर सकते ट्रांजिशनल लेवल पे बात करें। और क्योंकि कंपार्टमेंट है ही नहीं, तो कंपार्टमेंट ना होने की वजह से एमआरएनए साइटोप्लाज्म में ही पड़ा है, तो उसको रोकोगे कहाँ? तो प्रोकैरियोट्स में सिर्फ एक पहले लेवल पे आप कर सकते हो, बाकी तीन लेवल पे कंट्रोल नहीं कर सकते। In a transcription unit, the activity of RNA polymerase at a given promoter is turn regulated by interaction with accessory proteins. ये अभी हम पूरा समझेंगे, ये पूरा आपको समझ आ जाएगा, पूरा एक फ्लो चार्ट की हेल्प से करेंगे। The accessibility of promoter region of prokaryotic DNA many case regulated the interaction of protein with the sequence termed as operator. तो यहाँ आप देखोगे जीन प्रेजेंट है, जीन एक्सप्रेशन करेगा और वो एक्सप्रेशन जो है एमआरएनए कुछ मॉलिक्यूल बनाएगा और वो मॉलिक्यूल बाइंड करेगा ऑपरेटर से। ऑपरेटर रीजन को बोल रहे हैं it's adjacent to promoter element in most operon and in most cases the sequence of operator bind to repressor protein. ये एक एक चीज़ याद रख लो, टर्म्स आ रही हैं सारी अभी अभी डिटेल में आएंगी। ऑपेरॉन की बात करें, has its specific operator, specific repressor. For example इसमें हमें लैक ऑपेरॉन का हम समझेंगे पूरा डिटेल में। तो आपके सामने यहाँ टर्म कौन कौन सी आई थी, आपने देखा था प्रमोटर रीजन की बात करी है इन्होंने, ऑपरेटर की बात करी है और इसी के साथ साथ इन्होंने यहाँ रिप्रेसर मॉलिक्यूल की बात करी। तो ये सारी चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिलेगी, यूकैरियोट्स में भी है, प्रोकैरियोट्स में भी है। लेकिन प्रोकैरियोट्स हम पढ़ेंगे, लैक ओपेरॉन पढ़ना थोड़ा ईजी हो जाता है प्रोकैरियोटिक केस में। तो यहाँ पे ध्यान दो, देखो जर्नली अगर हम बात करें यहाँ पे सबसे पहले तो आपको यही समझना होगा ये प्रोसेस कौन सा है, ट्रांसक्रिप्शन है या ट्रांसलेशन है। सबसे पहले देखो ये आपको प्रमोटर रीजन लगा आ रहा है, ये प्रेजेंट है आई जीन, और प्रमोट, इसी के साथ आप देखो ऑपरेटर दिख रहा है Z Y A, absence of inducer. सबसे पहले देखो ये जो आपको दे रखा है इससे क्या बन रहा है, एमआरएनए। तो एमआरएनए की फॉर्मेशन के लिए एक टेम्पलेट स्ट्रैंड चाहिए होता है। तो ये तो आप बता सकते हो कि भाई ये जो गिवन है ये क्या है, डीएनए है। ये तो समझ आ गया कि डीएनए। अब डीएनए में आप देखो तो यहाँ पे आपको जेड वाई ए, ये है जीन्स, इन्हें हम बोलते हैं पॉलीसिस्ट्रॉनिक। देखो सिस्ट्रॉन का मतलब हमने सीखा था इससे पहले वाले लेक्चर में, सिस्ट्रॉन क्या होता है, हम बोलते हैं जो भी फंक्शनल पार्ट है डीएनए का, या फिर आप बोल दो जो फंक्शनल पार्ट है जीन का वो कहलाता है सिस्ट्रॉन। अब पॉली का मतलब क्या होता है, मैनी। तो जब हमने बात करी थी ना ऑपेरॉन क्या होता है, तो ऑपेरॉन को हम बोलते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे Z Y A genes, Z gene, Y gene, A gene, ये जीन ऐसे हैं जो चाहिए तो सारे चाहिए साथ में, वरना एक का भी एक्सप्रेशन नहीं चाहिए, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, पॉलीसिस्ट्रॉनिक। पॉलीसिस्ट्रॉनिक चाहिए तो साथ में चाहिए, वरना एक भी नहीं चाहिए। अच्छा, बैक्टीरियल अगर हम G N, D N A की बात करें तो बैक्टीरियल डीएनए काफ़ी छोटा होता है। बैक्टीरियल जीनोम हमारे पास जो है वो काफ़ी छोटा होता है और इसी इतने से के जीनोम के अंदर सारा इन्फॉर्मेशन होता है जितना भी उसे चाहिए। तो यहाँ पे सेट ऑफ जीन्स अलग अलग एक प्रमोटर और एक इधर ऑपरेटर के बीच में लगवाने की बजाय ये सबको साथ साथ लगवा देता है। ये बिल्कुल वही प्रोसेस है कि अगर चाय बनानी है तो चीनी, पत्ती, अदरक, पानी सब कुछ साथ चाहिए, वरना एक भी चीज़ नहीं चाहिए। तो इस तरीके का अरेंजमेंट हमें देखने को मिलता है बिल्कुल प्रोकैरियोट्स में। तो यहाँ देखो पहला केस क्या है, पहला केस हम बोल रहे हैं एब्सेंस ऑफ इंड्यूसर, इसे हम बोल रहे हैं स्विच ऑफ कंडीशन। इस कंडीशन में अगर आप ध्यान दो, स्विच ऑफ कंडीशन का मतलब क्या है, एब्सेंस ऑफ इंड्यूसर मतलब है यहाँ पे कि मीडियम में लैक्टोज प्रेजेंट नहीं है, लैक्टोज एब्सेंट। अब देखो यही चीज़ हमने पढ़ी थी कि अगर मीडियम में लैक्टोज ही प्रेजेंट नहीं है तो लैक्टोज को ब्रेक करने वाला एंजाइम बनवा के क्या करोगे, कोई फायदा नहीं है। तो यहाँ पे क्या होता है, लैक्टोज प्रेजेंट नहीं है, यहाँ पे कौन आएगा हमारा, पॉलीमरेज। डीएनए है, डीएनए को पढ़ के आरएनए बनवाना है तो डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज आएगा। आरएनए पॉलीमरेज ने बाइंड किया और आई जीन को देखा, इसने आई जीन को देखा, क्या बनवा दिया, एक रिप्रेसर एमआरएनए, जिसने आगे चल के एक रिप्रेसर मॉलिक्यूल बनवाया। किस कंडीशन में, कि मीडियम में लैक्टोज प्रेजेंट नहीं है। अब देखना क्या होगा, आई जीन की बात करें हमेशा एक्सप्रेस होगा, स्विच ऑफ कंडीशन हो स्विच ऑन कंडीशन हो, खुद को हमेशा एक्सप्रेस करेगा ही करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे आया पॉलीमरेज, इसने आई जीन को एक्सप्रेस करवाया, रिप्रेसर मॉलिक्यूल बन गया।
पॉलीमरेज आगे जाने को खड़ा है कि मैं आगे जाऊंगा वाई जेड ए जीन के पास, लेकिन ये जो रिप्रेसर बना, ये जो रिप्रेसर बना है ये आके फटाफट ऑपरेटर से बाइंड कर गया। ऑपरेटर के बारे में ध्यान रखना कि ऑपरेटर को बोल दिया जाता है जीन है, लेकिन ऑपरेटर क्या है, सीक्वेंस है डीएनए का, एक स्पेसिफिक सीक्वेंस प्रेजेंट है, ये कोई जीन नहीं है। तो इस केस में क्या हुआ कि यहाँ पे पॉलीमरेज आया, आई जीन का एक्सप्रेशन करवाया, रिप्रेसर एमआरएनए बना, रिप्रेसर मॉलिक्यूल बना और फटाफट ऑपरेटर से बाइंड कर गया। अब इधर से पॉलीमरेज आ रहा है, लेकिन पॉलीमरेज क्या देख रहा है, यहाँ रिप्रेसर बाइंड है, आगे मूव नहीं कर पा रहा है, आगे नहीं जा पा रहा है, तो ये जो Y Z Y A gene है ये अपना एक्सप्रेशन नहीं दे पाए। और होना भी क्यों है एक्सप्रेस, मीडियम में लैक्टोज ही नहीं है तो एक्सप्रेस होके क्या करेंगे, तो ये कंडीशन हो जाती है हमारी स्विच ऑफ वाली। लेकिन दूसरा केस जिसे हम बोलते हैं स्विच ऑन कंडीशन, इस कंडीशन में बात करें तो इस कंडीशन में मीडियम में लैक्टोज प्रेजेंट है, लैक्टोज प्रेजेंट है मीडियम में, यानी कि लैक्टोज को तोड़ने वाला एंजाइम भी बनवाना पड़ेगा। तो क्या होता है यहाँ पे, फिर आएगा हमारे पास कौन, यहाँ पे पॉलीमरेज, पॉलीमरेज आया, आई जीन को करवाया एक्सप्रेस। देखो इधर से आ रहा है, आई जीन एक्सप्रेस करवाया, इसने बनाया रिप्रेसर मॉलिक्यूल। क्योंकि हमारे मीडियम में अब लैक्टोज प्रेजेंट है तो ये जो इंड्यूसर है ये एक्चुअल में लैक्टोज है। लैक्टोज प्रेजेंस प्रेजेंट है तो ये क्या कर गया, रिप्रेसर मॉलिक्यूल से आके इसने करा बाइंड, और जैसे ही यहाँ पे इसने रिप्रेसर मॉलिक्यूल को बाइंड करा लैक्टोज ने, ये हो गया इनएक्टिव। अब ये यहीं का यहीं ठहर गया, इनएक्टिव होने के बाद ये जा ही नहीं पाया ऑपरेटर सीक्वेंस के पास, और यहाँ ऑपरेटर सीक्वेंस पे नहीं पहुंचा तो यहाँ पर जो मेरे पास आरएनए पॉलीमरेज था वो आराम से घूमता फिरता आया, उसने देखा अच्छा जेड जीन है, ठीक है मैं बनवा देता हूँ बीटा गैलेक्टोसाइडेस, एक एमआरएनए बनवाया। फिर देखा वाई है, वाई के लिए इसने एमआरएनए बनवा दिया। फिर देखा ए है, ए के लिए इसने एमआरएनए बनवा दिया। तो यहाँ हुआ क्या, रिप्रेसर बाइंड करता है ऑपरेटर से अगर इंड्यूसर यानी कि मीडियम में लैक्टोज प्रेजेंट ना हो। लेकिन अगर मीडियम में लैक्टोज प्रेजेंट है तो रिप्रेसर बना और रिप्रेसर को इनएक्टिव कौन कर देता है, लैक्टोज। इनएक्टिव हुआ और यहाँ पॉलीमरेज के लिए रास्ता बिल्कुल साफ था, भागता भागता गया, जेड से एमआरएनए बनवा दिया, वाई से बनवा दिया और ए से बनवा दिया। अब यहाँ एक चीज़ आएगी, उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। देखो ये जो मेरे पास लेक एमआरएनए बना है, इस पर्टिकुलर एमआरएनए के अंदर जेड जीन का एक्सप्रेशन भी है, वाई का भी है और ए का भी है, तीनों का एक्सप्रेशन प्रेजेंट है। तो यहाँ पे इसको एक्सप्रेस करवाने के लिए यानी कि प्रोटीन बनवाने के लिए पूरी तरह से राइबोसोम लगेगा।
फिर यहाँ पे एक राइबोसोम लगेगा जो वाई वाले के करवाएगा वाई एमआरएनए को, और एक लगेगा राइबोसोम ए के पास जो ए का एक्सप्रेशन आया है। तो आप देख रहे हो एक एमआरएनए के ऊपर आपको राइबोसोम लगे नजर आ रहे हैं, और ये स्ट्रक्चर हमारा क्या कहलाता है, इससे ध्यान रखना, ये आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है, इसे हम बोलते हैं पॉलीसोम। और ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, हमें प्रोकैरियोट्स में काफ़ी कॉमनली देखने को मिल जाता है कि सिंगल एमआरएनए बना है, उसी के ऊपर राइबोसोम है। अब देखो ये वाला जो पूरा एक था, ये राइबोसोम क्या बनवाएगा, ये आगे बनवाएगा प्रोटीन बीटा गैलेक्टोसाइडेस। किसका एक्सप्रेशन है ये, जेड का। वाई से क्या बनवाया जाएगा, परमिएज। ए से क्या बनवाएंगे, ट्रांस एसिटाइलेज। अब ये जो तीनों एंजाइम बने हैं, इन तीनों एंजाइम का रोल है। जैसे बीटा गैलेक्टोसाइडेस का तो आपने देख लिया, बीटा गैलेक्टोसाइडेस का क्या है कि ये लैक्टोज को तुड़वाएगा ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज में। वहीं पे बात करें ट्रांस एसिटाइलेज का काम क्या है, ट्रांस एसिटाइलेज यहाँ पे एक्टिवेट करवाता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, ये इसको एक्टिवेट करवाएगा। अब बचा परमिएज। परमिएज का काम क्या है, देखो सेल थी ना, ई कोलाई हमने बोला सेल है भाई, सेल का मीडियम है जिसमें लैक्टोज प्रेजेंट था। तो यहाँ पे ये जो सेल है इसके पास सेल मेम्ब्रेन है, इसको सेल मेम्ब्रेन अलाउड करे कि भाई मीडियम से लैक्टोज उठा ले, अंदर ले ले, एनर्जी बनाएंगे। तो यहाँ ये परमिएज क्या काम करता है, परमिएज यहाँ पे अलाउड करता है कि मीडियम से लैक्टोज जो है वो सेल के अंदर आ सके। अब आपका क्वेश्चन होना चाहिए था यहाँ, जो कि आप में से कोई भी नहीं पूछेगा। यहाँ पे अगर आपसे एक सवाल आए कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा अगर पूछा जाए इस दोनों कंडीशन में, स्विच ऑफ हो चाहे स्विच ऑन कंडीशन हो, दोनों कंडीशन में कौन सा जीन हमेशा एक्सप्रेस होता है, तब आप क्या कहोगे कि यहाँ पे भले ही स्विच ऑफ था या स्विच ऑन था, लेकिन आई जीन तो एक्सप्रेस हुआ, इसने तो दोनों केस में एमआरएनए बनाया ही बनाया है। दूसरा सवाल आपका ये आ सकता है कि मैम यहाँ तो जैसे आपने बोला कि जब परमिएज बनेगा तभी तो जाके ये अलाउड करेगा कि मीडियम से लैक्टोज सेल के अंदर आ जाए, लेकिन यहाँ पे ये लैक्टोज कैसे आया, इंड्यूसर हमने लैक्टोज ही तो बोला, यहाँ पर ये कैसे आ गया, ये तो अभी आ ही नहीं सकता था क्योंकि परमिएज तो बाद में बना। तो इस सवाल का जवाब आता है कि यहाँ पर हमें लैक ओपेरॉन में लीक एक्सप्रेशन देखने को मिलता है। लीक एक्सप्रेशन का मतलब क्या है, जैसे अगर इस केस में देखो रिप्रेसर बना है ना, अभी रिप्रेसर जब तक यहाँ पहुँचेगा बाइंड करने में, इतने में ही पॉलीमरेज भागता चला गया, तो कुछ तो यहाँ पे एक्सप्रेशन करा के रख देगा। ध्यान रखना लीक एक्सप्रेशन देखने को मिलता है। रिप्रेसर जितना टाइम या बाइंडिंग के लिए लेगा, हो सकता है ये टाइम ज़्यादा ले ले और यहाँ से पॉलीमरेज चला जाए। तो बैक्टीरियल सेल जो है वो थोड़ा बहुत एक्सप्रेशन करवा के रखती है ताकि अगर बहुत सारा लैक्टोज मीडियम में हो तो कुछ आ सके अंदर, परमिएज पहले से ही बना होगा, कुछ आ सके और फिर बाद में हमारा पूरा प्रोसेस जो है वो चल सके। तो होप ये टॉपिक आपको क्लियर रहा होगा, अच्छे से समझ आया होगा। यहाँ से यही दो क्वेश्चन बनते हैं कि लीक एक्सप्रेशन क्या है और यहाँ कौन सा जीन हमेशा एक्सप्रेस करता है। नेक्स्ट आते हैं अगले टॉपिक की तरफ जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट भी रहा है। स्टार्ट करते हैं इसके बारे में डिस्कशन। चलो नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास human genome project. Human genome project की अगर बात करें तो पूछा जाता है ये प्रोजेक्ट था क्या भाई, क्यों करवाया गया, क्या इससे बेनिफिट हुआ और क्या इससे हमें नई चीज़ें सीखने को मिली। तो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की बात करें, इसका मेन टारगेट क्या था कि ह्यूमन का जो इतना बड़ा जेनेटिक मटेरियल है, जो हमारा पूरा का पूरा जीनोम है, वहाँ पे हम उसे सीक्वेंस करवा सकें, हमें पता लग सके कि यहाँ पे जब भी बात आएगी जीनोम में तो कौन से पार्ट क्या काम करते हैं, किस तरह से इंफॉर्मेशन रखी हुई है संभाल के, किस तरह अगली जनरेशन में भेजी जाएगी। तो ये आता है हमारा ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में। देखो यहाँ पे ये लॉन्च किया गया था नाइन्टीज़ नाइन्टी में और एक मेगा प्रोजेक्ट है क्योंकि इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में बहुत सारी कंट्रीज़ ने कंट्रीब्यूट किया और बहुत सारा पैसा भी लगा था इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए। टाइम भी ज़्यादा, पैसा भी ज़्यादा और यहाँ पे कंट्रीज़ भी काफ़ी ज़्यादा थी जिनके कंट्रीब्यूशन से ये प्रोजेक्ट हो पाया। It is called international human genome project हम इसे बोलते हैं। और इसका एम क्या था? Finding out all the genes in each of human chromosome, determining their function. Target क्या था कि ह्यूमन क्रोमोसोम में हर एक जीन का पता लगा पाना और उसका काम भी पता लगाना। Hopefully understanding how they together form the complete organism. और साथ साथ कि ये जो जीन्स हैं जो ये काम करते हैं ये सारे मिलके किस तरह से एक पूरा ऑर्गेनिज्म बनाते हैं, कैसे उसका फंक्शन रेगुलेट करवाते हैं, वो सब कुछ यहाँ पता लगाना था। मेगा प्रोजेक्ट बहुत लंबा, तेरह साल लंबा प्रोजेक्ट चला है। US Department of Energy, National Institute of Health, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मेन पावर्स बोली जाए उस पर्टिकुलर टाइम की, सबका कंट्रीब्यूशन रहा है ताकि ये प्रोजेक्ट हो सके। अब देखो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट से बात करें ना तो जो आपने डीएनए में पढ़ा है, आपने डीएनए में क्या देखा है कि हमारे पास सारी इंफॉर्मेशन चार न्यूक्लियोटाइड के अलग अलग कॉम्बिनेशन में एटीजीसी का ही पेयर है अलग अलग। तो यहाँ पर अगर आपने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट कर रहे हो तो इन्फॉर्मेशन कैसी आएगी? सारी ही इन्हीं के कॉम्बिनेशन के लैंग्वेज में आएगी। तो इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन को स्टोर करना, एक अगर कोई बंदा इस पे बुक लिखने बैठता तो इतनी ज़्यादा किताबें लिख दी जाती कि उसे दोबारा पढ़ना और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन को निकाल पाना एक अपने आप में टारगेट हो जाता। तो हमारे पास जो इतना ज़्यादा डाटा जनरेट हुआ, इतनी सारी चीज़ें जनरेट हुई, यहाँ हमने इस पर्टिकुलर चीज़ में हेल्प लिया कंप्यूटर का और बायो और कंप्यूटर, जहाँ पे आप बायोलॉजी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करके कंप्यूटर में रख रहे हो, तो इससे एक फील्ड आई बायो इन्फॉर्मेटिक्स, नया फील्ड यहाँ पे निकल के आया। और आज के टाइम में बात करें तो काफ़ी डेवलपिंग फील्ड है ये और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हेल्प हुई क्योंकि हमारे पास ये जो चार थे ना न्यूक्लियोटाइड, इनके डिफरेंट कॉम्बिनेशंस, अलग-अलग काम हम यहाँ पे स्टोर करके रख पाए पर्टिकुलर सिस्टम में। तो यहाँ पे बात करें इस पूरे प्रोजेक्ट का गोल क्या था, क्या ज़रूरत थी इसे करवाने की। तो एक तो सीधा सा काम कि हमें तो पता लगाना था, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की बात करें तो इन्फॉर्मेशन कैसे है, यानी कि एक जेनेटिक लिंकेज मैप पता लगाना था ह्यूमन जीनोम का by identifying thousands of genetic marker and mapping them in the genome. पता लगाना कि कौन सा पार्ट कौन, कौन सा पार्ट हमारे में एक्टिव है और उसको टैग भी करना। और इसी के साथ to obtain a physical map of human genome by cloning genomic DNA into yeast artificial chromosome and cosmoid. इसके बारे में हम बात करेंगे जब हम टेक्निक्स पढ़ेंगे। तो यहाँ पे पूरा का पूरा ह्यूमन जीनोम जो था उसको सीक्वेंस करना था कि इंफॉर्मेशन इतनी सारी कैसे रखी हुई है, किस तरह से इतना कॉम्प्लिकेटेड ऑर्गेनिज्म जो है कोऑर्डिनेट कर पाता है, वो सब कुछ कैसे चल रहा है, तो उस सब के बारे में पता लगाना था। The two factor that made this possible, दो फैक्टर थे जिसकी वजह से पॉसिबल हो पाया। पहला था कि यहाँ पर जेनेटिक इंजीनियरिंग की टेक्निक का यूज़ किया जाने लगा और ये सारी टेक्निक हम बायोटेक में भी पढ़ेंगे, which made it possible to isolate and clone any segment of DNA. Genetic engineering से रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की डिस्कवरी हो चुकी थी। आप यहाँ पे एक अलग से डीएनए से सेगमेंट निकाल के उसको क्लोन करवा सकते थे। और second, availability of simple and fast technique for determining the DNA sequence. और जो आपने डीएनए का सेगमेंट निकाला है उसका सीक्वेंस भी आप यहाँ डिटरमाइन कर सकते थे। तो नेक्स्ट बात करें क्या फीचर्स रहे ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के जिसके पीछे काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी गई, इतना टाइम, इतना पैसा, इतनी एनर्जी लगाई गई, तो मेन एम क्या था, क्या रहा था यहाँ पे ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के फीचर्स। तो पहली अगर हम बात करें तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट है human genome contain 3164.7 million nucleotide base.
पूरा जीनोम जब यहाँ पे करवा लिया गया सीक्वेंस, तो हमें क्या दिखा कि हमारे जीनोम में बात करें तो 316.4 मिलियन न्यूक्लियोटाइड बेसिस प्रेजेंट है। Second, average gene consist of 3000 bases but size vary greatly with the largest known human gene being dystrophin at 2.4 million bases. अब देखो यहाँ जीन की बात करिए, जनरली हम क्रोमोसोम बनाते हैं और क्रोमोसोम में हम दिखाते हैं कि मान लो हमारा एक जीन यहाँ प्रेजेंट है। इसी तरह से हम मेंडल में पढ़ के आए हैं जब हमने Genetics पढ़ा, तो ये जो जीन की बात कर रहे हैं ना, अगर इसी जीन में देखो तो एवरेज बोल रहे हैं कि ये एक जीन जो है कम से कम एवरेज 3000 बेसिस से मिलकर बनता है। और इसमें सबसे बड़ा जो है इसका नाम याद रख लेना डिस्ट्रोफिन। डिस्ट्रोफिन के पास 2.4 मिलियन बेसिस हैं और ये प्रेजेंट किस क्रोमोसोम पे है? Present on X chromosome. Next अगर हम बात करें तो अगला देखो, total number of gene is estimated at लगभग 30,000 आए। अब देखो यहाँ पे ना एक अलग से मान के चल रहे थे कि ह्यूमन इतना कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, इसके पास अगर जीन्स प्रेजेंट होंगे ना तो वो लाखों में होंगे, करोड़ों में होंगे, इतना ज़्यादा नंबर लेके चल रहे थे। लेकिन जब देखा ना कि फंक्शनल निकले कितने, 30,000 निकले जो हर एक ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होते हैं। ह्यूमन में बात करें तो सबके अंदर आपको 30,000 मिल ही जाएंगे। The function of over 50% of the discovered gene are unknown. अब हमें ये 30,000 तो मिल गए, लेकिन इन 30,000 में से भी 50% का काम हम जानते हैं और 50% का काम हमें पता ही नहीं है। अभी भी देख लो, कोई मान के कितना बड़ा नंबर चल रहे थे, निकला क्या, और ये जो इन्फॉर्मेशन आई इसमें से 50% का काम ही नहीं पता। नेक्स्ट, अब ये जो 50% का काम नहीं पता था, इसके बाद हमें पता चला कि ये जो हमारे 30,000 जीन है ना, ये less than 2% of genome codes for protein, ये हमारे जीनोम का सिर्फ 2% हिस्सा है। अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे ह्यूमन जीनोम 100% है तो 100% में 2% हिस्सा है जो यहाँ पे प्रोटीन को कोड कर रहा है, यानी कि ये वो 30,000 जीन है। तो बाकी 98% क्या है? 98% है हमारे पास जंक डीएनए। इसके बारे में आपने सुना होगा, जंक डीएनए, इतना ज़्यादा नंबर ऑफ रिपीट्स प्रेजेंट है, शॉर्ट सीक्वेंस हो गए, variable number of tandem repeats हो गए, इतना ज़्यादा प्रेजेंट है। और उसका एक बेनिफिट भी है कि इतना क्यों है। अब देखो यहाँ पे let's suppose कि यहाँ पे ये मेरे पास पूरा ह्यूमन जीनोम है, पूरा का पूरा ह्यूमन जीनोम है, इसके अंदर फंक्शनल पार्ट सिर्फ ये है, इतना हिस्सा फंक्शनल है और इसकी जगह बना लेते हैं, चलो एक कोविड का बना लेते हैं, वायरस का, ठीक है। ये हमारे पास कोविड का जीनोम है जिसके पास देखो ये मैंने अपना बनाया ह्यूमन का है, ये बनाया हमने वायरस का। अब ह्यूमन में देखो तो ये जो बॉक्सेस नज़र आ रहे हैं ये क्या फंक्शनल पार्ट है, यानी कि वो जीन है जो एक्सप्रेशन शो करते हैं, काम को कंट्रोल करते हैं। अब ये जो बाकी भरा हुआ है ये क्या है, जंक। इसी के साथ वायरस का देखो, वायरस का ये जो आप पूरा देख रहे हो ये पूरा ही पूरा फंक्शनल है, इसके पास कोई भी जंक डीएनए नहीं है। अब आपको पता है म्यूटेशन नाम की एक चीज़ होती है, फिजिकल भी हो सकता है, केमिकल भी हो सकता है, बायोलॉजिकल भी हो सकता है। किसी भी तरह से म्यूटेशन हुआ तो म्यूटेशन से इसमें चेंज जल्दी आने के चांसेस है। और एक यही कारण है कि वायरस हो गए, बैक्टीरिया हो गए, क्योंकि इनका जीनोम छोटा है और सारा ही फंक्शनल है, सारा जीनोम छोटा और फंक्शनल, और इसकी वजह से अगर इसमें ज़रा सा भी म्यूटेशन अगर कॉज हो जाता है तो म्यूटेशन कॉज होने से एक इनका फिनोटाइप बदल जाता है। और यही एक कारण है कि कोविड वायरस जो था, कोरोना वायरस, क्योंकि उसका आरएनए की बात करें बहुत छोटा है, सारा का सारा पोर्शन फंक्शनल है, तो म्यूटेशन होने की वजह से अलग-अलग वेरिएंट आपको देखने को मिले। ह्यूमन में जंक डीएनए का फ़ायदा है क्योंकि फंक्शनल पार्ट इतना है। अब म्यूटेशन से कोई चेंज हुआ, एक सिंगल न्यूक्लियोटाइड भी चेंज हुआ, तो वो पॉसिबिलिटी है कि जंक में ज़्यादा होगा और जो ज़रूरी है उसमें कम होगा। तो हमारे पास क्या फ़ायदा हो जाता है, जंक डीएनए म्यूटेशन जो हो रहे हैं उसको झेल सकता है और हमारा कोई फिनोटिपिक एक्सप्रेशन जो है वो ज़्यादा चेंज नहीं हो पाता अगर म्यूटेशन कोई ज़्यादा आपको इफेक्टिव नज़र ना आए। नेक्स्ट बात करते हैं, यही जो रिपीट सीक्वेंस है जिन्हें हम जंक बोल रहे हैं, ये क्या करते हैं, Stretches of DNA sequence that are repeated many times, sometimes 100 to 1000 times, make a very large portion of the human genome. तो ये जंक डीएनए क्या है, नंबर ऑफ रिपीट्स। अब नंबर ऑफ रिपीट्स की बात करें, दो तरीके के देख लो यहाँ पे, और इन्हीं का ये जो रिपीटेड सीक्वेंस है ना, यही चीज़ है, यही एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी। अगर हम रिपीटेड सीक्वेंस की बात करें, ये एक आपका बेस बनेगा जिसके बेसिस पे हम यहाँ पर क्या करेंगे, जहाँ हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की बात करेंगे। तो यहाँ आते हैं, इस पर्टिकुलर पोर्शन की बात करें, आपने जब भी क्रोमोसोम बनाया है, हमने हमेशा क्रोमोसोम इस तरह से ही बनाया और हमने बोला कि लेट्स सपोज यहाँ जीन ए प्रेजेंट है और यहाँ जीन एक्स प्रेजेंट है, दो जीन प्रेजेंट है। लेकिन कभी भी ये क्वेश्चन किया कि यहाँ पे ए है, यहाँ एक्स है, ये बीच में क्या है, यहाँ कोई खाली जगह है, कोई स्पेस है, क्या चक्कर है ये? तो ये एक्चुअल में जो स्पेस है, स्पेस नहीं है, यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं रिपीटेड सीक्वेंस।
यानी कि आप बोल सकते हो जो हमारा जंक डीएनए है ना, वो ये खाली जगह भरने का काम करता है, इस तरह से जीन्स के बीच में प्रेजेंट रहता है। अब इन्हीं रिपीटेड सीक्वेंस के बारे में अगर हम थोड़ा सा और डिटेल में चलें तो रिपीट सीक्वेंस हमारे पास दो तरीके के आते हैं। एक आते हैं हमारे पास शॉर्ट रिपीट्स और एक आते हैं हमारे पास, आप इसको बोल सकते हो variable number of tandems repeat. दो तरीके के हैं। जैसे जब हमने बात करी थी ना ट्रांसक्रिप्शन की, तब हमने बोला था टाटा बॉक्स, यानी कि अगर मैं शॉर्ट रिपीट की बात करूं तो एक या दो न्यूक्लियोटाइड का रिपीट्स हो जाए, जैसे टी ए, दो न्यूक्लियोटाइड का रिपीट, फिर एक रिपीट, फिर एक रिपीट, फिर एक रिपीट, ये तो हो गया शॉर्ट। अगर देखो तो ये टी ए चार बार रिपीट नजर आया। वहीं अगर variable number of tandem repeats की बात करें तो ये शॉर्ट रिपीट्स नहीं है, ये है काफ़ी बड़ा नंबर। जैसे कॉम्बिनेशन बना लो यहाँ पे कोई सा भी, A T G C C A T A T, एक रिपीट मेरे पास ये था, डिट्टो रिपीट आगे आ गया एक और, ठीक है, फिर एक रिपीट। तो इन नंबर की बात करें, ये क्या करते हैं, ये यहाँ पर जगह फिल करने की कोशिश करते हैं। अब हम क्या हेल्प लेते हैं, अभी आप देखोगे जब हम पढ़ेंगे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में हमारे काम की जो चीज़ है वो variable number of tandem repeats हैं, इसकी हेल्प हम नहीं लेते। तो ये चीज़ हम आगे डिस्कस करेंगे। हो भी आपको रिपीट्स का कॉन्सेप्ट समझ आया होगा कि रिपीट्स एक्चुअल में करता क्या है। इसके अलावा बात करें तो क्रोमोसोम वन आप देख सकते हो, क्रोमोसोम नंबर वन के पास आपको ज़्यादा जीन देखने को मिलेंगे, two nine six eight and Y के पास आपको कम देखने को मिलेगा, और ये नंबर आप याद रख लेना टू थ्री वन। इसी के साथ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, scientist have identified about 1.4 million location where single base DNA difference, single nucleotide polymorphism pronounced as SNPs occur in human. यानी कि अगर हम बात करें कि हम लोग ऑलमोस्ट सिमिलर से हैं, 99% डीएनए हम सबका आपस में मिलता है, लेकिन जो थोड़ा सा चेंज है वो किस वजह से है, क्योंकि हमारे पास लगभग 1.4 मिलियन लोकेशंस ऐसी हैं हमारे डीएनए में कि जहां पर एक न्यूक्लियोटाइड की चेंज की वजह से एक नया मॉर्फिज्म, एक नया फीनोटाइप बन सकता है। ये चीज़ ध्यान रखना। पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब क्या है यहाँ पर कि एक न्यूक्लियोटाइड की चेंज की वजह से 1.4 मिलियन लोकेशंस हैं, इस किसी भी लोकेशन में एक न्यूक्लियोटाइड चेंज की वजह से हमें एक अलग मॉर्फिज्म देखने को मिलेगा। यानी कि अगर आप पनेट स्क्वायर बनाओ ना तो एक तरफ रखना 1.4 मिलियन और एक तरफ रखना 1.4 मिलियन, और देखना कितना बड़ा कॉम्बिनेशन है, यानी कि कितना ज़्यादा पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलता है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जो चला, इतना लंबा चला है, इतनी सारे मेहनत, टाइम, पैसा लगा है, तो एक्चुअल में यहाँ मेथड क्या यूज़ करे गए। यहाँ पे दो मेथड्स थे जो यूज़ करे गए, जिसमें एक आता है हमारे पास एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग और एक आता है हमारे पास सीक्वेंस एनोटेशन। देखो एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग्स की अगर बात करें तो हमें पता लगाना था कि हमारे डीएनए में फंक्शनल पार्ट कौन सा है, फंक्शनल पॉइंट पता लगाना। और दूसरा सीक्वेंस एनोटेशन में बात करें तो वो जो आपको पता चला है फंक्शनल, वो एक्सप्रेशन कौन सा करवाता है, मतलब कौन सा इंफॉर्मेशन है, कौन सा वो कैरेक्टर जो है एक्सप्रेस करवाता है। तो दो चीज़ें थी, एक तो पता लगवाना कि सीक्वेंस क्या है, एक्सप्रेस सीक्वेंस टेक्स्ट है, और सीक्वेंस एनोटेशन में कि उसका फंक्शन क्या है। तो यहाँ पर हमने पूरा जो हमारे पास डीएनए था, होल सेगमेंट था, पूरा होल सेट ऑफ जीनोम था, that include all coding and non-coding sequence and later assign function to different regions. In the sequence are the method used to sequence human genome. तो ये मेथड यूज करा गया था जिसकी हेल्प से हम ह्यूमन जीनोम को सीक्वेंस करना चाहते। अब यहाँ पे ध्यान से समझना कि एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग क्या है और एनोटेशन क्या है। तो यहाँ हम इसकी फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, बोर्ड में भी ये रिपीट होती है। देखो क्या होता है, जनरली एक सेल है, अब एक सेल यूक्रियोटिक सेल, अंदर इसके जेनेटिक मटेरियल, यहाँ पे एक्सप्रेशन हुआ, ट्रांसक्रिप्शन चला, ट्रांसक्रिप्शन चलने के बाद इसने बनाया होगा एमआरएनए। हमने यहाँ क्या करा, ये जो एमआरएनए इसने बनाया, इस एमआरएनए को लेके हमने इस पे लगाया रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज और क्या बनवाया, इस एमआरएनए से हमने बनवाया डीएनए, जिसे हम बोलते हैं सीडीएनए। ठीक है, अब इस सीडीएनए का क्या करा कि ये जो मेरे पास डीएनए था, इस डीएनए को निकाला हमने बाहर, यहाँ बनवाया सीडीएनए। अब क्या करा, ये जो आपने डीएनए यहाँ से आइसोलेट किया है और वहाँ आपने दूसरा प्रिपेयर करवाया सीडीएनए, इन दोनों को हमने मिक्स करा और हमने क्या देखा यहाँ पे कॉम्प्लीमेंटारिटी शो करेगा। एक एक स्ट्रैंड ही ले लेते हैं, दो दो से उलझ जाओगे। चलो ये मेन था। यहाँ पे सी डी एन ए आया, सी डी एन ए को जहाँ इसके साथ कॉम्प्लीमेंटारिटी मिली ये तो आके चिपक गया। लेकिन अब आप यहाँ देखो एम आर एन ए से बना है ना, एम आर एन ए में सिर्फ क्या होगा, एक्सोन, यानी कि सिर्फ और सिर्फ फंक्शनल सेगमेंट।
और वहीं पे डीएनए की बात करें तो इसके पास तो एक्सोन वाला पोर्शन भी होगा जो एक्सोन बनवाएगा, और इंट्रॉन वाला पोर्शन भी जो इंट्रॉन बनवाएगा, यानी कि दोनों तरीके का कोडिंग नॉन कोडिंग दोनों प्रेजेंट है। तो यहाँ तो ये जो मैं लाई हूँ सी डी एन ए, ये तो कॉम्प्लीमेंट्री है जो एक्सोन है। तो यहाँ क्या देखने को मिलता है, ये जो हमारा मेन डीएनए है ना, ये जैसे ही पेयर अप करते हैं तो ये जगह जगह से लूप कर जाता है, और यहाँ ये जो हम सी डी एन ए लाए हैं ये हो जाता है कॉम्प्लीमेंट्री। तो ये जो लूप्स हैं ये क्या बता रहे हैं, जो इंट्रोन वाला पोर्शन हमारे आरएनए में आता है जो एक्सप्रेस नहीं होता, हमें नहीं चाहिए होता। और यहाँ पे ये जो पोर्शन आपको नज़र आया इसको यहीं से निकाला, मिल गया कि फंक्शनल सेगमेंट क्या था हमारे डीएनए का, फिर इसको डाल दिया बैक, यानी कि बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम, या फिर डाल दो याक, यीस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम, और यहाँ से आप इसके बारे में पूरा का पूरा डिटेल निकाल सकते हो। तो ये तो काम हमने कर लिया, किससे पता चल गया हमें, एक्सप्रेस सीक्वेंस। यहाँ पे आप इसका पूरा का पूरा सीक्वेंस पता लगा सकते हो, लेकिन फंक्शन अभी भी नहीं पता चला। तो फंक्शन पता करने के लिए यहाँ पे सीक्वेंस एनोटेशन किया जाता है, जिसके लिए हम सेंगर मेथड का यूज़ करते हैं, लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं है तो हम वहाँ तक नहीं जाएंगे। तो ये मेथड्स आपको क्लियर हो गए होंगे। एप्लीकेशंस की बात करें अगर, तो एप्लीकेशंस आप देख सकते हो। Having the complete sequence, application क्या है यहाँ पर कि हमारे पास पूरा कंप्लीट सीक्वेंस आ जाए ह्यूमन जीनोम का, और इसी के साथ साथ will enable a radically new approach to biological research और systematic approach on a much broader scale. तो जब हमारे पास इंफॉर्मेशन पूरी एक्यूरेट आ जाएगी, हम बहुत सी इंफॉर्मेशन आगे पता लगा सकते हैं, बहुत सी डिजीज़ के बारे में हम पता लगा सकते हैं और काफ़ी हद तक हम उनके क्योर पर भी जा सकते हैं। सेकेंड था all the genes in a genome और all the transcript in a particular tissue organ tumour can be studied. आप देख सकते हो कि पर्टिकुलर टिश्यू ऑर्गन ट्यूमर में क्या ट्रांसक्रिप्शन का चल रहा है वो भी आप समझ सकते हो, and it will be possible to understand how enormous number of genes and protein work together in interconnected network in the chemistry of life. और साथ साथ आप ये भी पता लगा सकते हो कि किस तरह से जब ह्यूमन में बात करें, एक ऑर्गेनिज्म की बात करें, तो उस ऑर्गेनिज्म के अंदर किस तरह से इतना सारा इन्फॉर्मेशन, अलग-अलग टाइप का प्रोटीन है, अलग-अलग टाइप के मॉलिक्यूल हैं, जीन्स है, ये किस तरह से इंटरैक्ट करते हैं और एक पूरा ऑर्गेनिज्म चल पाता है, सर्वाइव कर पाता है। तो नेक्स्ट आते हैं हम हमारे टॉपिक डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की तरफ। देखो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को हम यहाँ पे डीएनए प्रोफाइलिंग भी बोलते हैं।
जनरली बात करें, जब हम डिस्कस कर रहे थे, अभी हमने रिपीट सीक्वेंस के बारे में पढ़ा है, तो यही रिपीट सीक्वेंस है जिनका हम यूज़ करते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में। तो देखते हैं एक्चुअल में किस तरह से काम चलता है इनका। यहाँ पे ध्यान देना, देखो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करवानी है, डीएनए प्रोफाइलिंग करवानी है, तो सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है, डीएनए होना चाहिए, उसके बिना काम नहीं चलेगा। तो यहाँ पे डीएनए लाते हैं और एक मशीन होती है सेंट्रीफ्यूगेशन, जहाँ पे बहुत हाई स्पीड में डीएनए लाए और उसको बहुत हाई स्पीड में हम रोटेट करवाते हैं। इसके बाद जब हमने बहुत हाई स्पीड पे डीएनए को रोटेट करवाया तो डीएनए में हमें कुछ सेपरेशन देखने को मिलता है। ठीक है, तो हमारे पास क्या होता है, जो बल्क डीएनए है वो अलग हो जाता है और छोटे-छोटे जो सैटेलाइट डीएनए है वो अलग हो जाते हैं। बल्क डीएनए अलग हो जाएगा और ये है सैटेलाइट डीएनए, ये अलग हो जाएंगे। हमारे काम की चीज़ क्या है, सैटेलाइट डीएनए, क्योंकि सैटेलाइट डीएनए ही है वो जिसके पास क्या प्रेजेंट है, नंबर ऑफ रिपीट्स, या आप बोल सकते हो रिपीट्स यहाँ प्रेजेंट है, प्रेजेंट है। तो हम काम करेंगे सैटेलाइट डीएनए से, नंबर ऑफ रिपीट्स ही चाहिए। अब नंबर ऑफ रिपीट्स की बात करें तो डिस्कस कर चुके हैं दो तरीके के, एक होते हैं शॉर्ट रिपीट्स, ये आप देख चुके हो। शॉर्ट रिपीट में बात करें जैसे एसी बार बार रिपीट होता चला गया मल्टीपल टाइम, इसका कोई फिक्स नहीं होता, आप इसका आइडिया नहीं लगा सकते हो। एक होता है जिसे हम बोलते हैं variable number of tandem repeats. Variable number of tandem repeats की अगर हम बात करें तो पहला सवाल यही आता है कि टेंडम का मतलब क्या है। टेंडम का मतलब है कि आपको कोई भी इसके बीच में स्पेस नहीं देखने को मिलेगा, एक रिपीट खत्म हुआ तुरंत दूसरा। जैसे A T G C A C T A, एक रिपीट ये हुआ, ये रिपीट के तुरंत बाद आपको एक और रिपीट देखने को मिल जाएगा A T G C A C T A, तुरंत ही बाद एक और रिपीट, फिर इसी तरह एक और रिपीट, यानी कि यही जो आपको सीक्वेंस है यही आपको रिपीट होता हुआ नजर आएगा। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में हमारे काम की चीज़ है ये, क्योंकि यहाँ पे बात करें किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर अगर आप कोई क्रोमोसोम देख रहे हो तो उस क्रोमोसोम में रिपीट का सीक्वेंस सेम रहता है। अगर मेरे अंदर देखा जाए रिपीट का सीक्वेंस और आपके अंदर देखा जाए तो पूरी पॉसिबिलिटी है कि रिपीट्स का सीक्वेंस सेम मिलेगा। यानी कि मेरे अंदर अगर A T G C A C T A repeat हो रहा है तो आप में भी सेम यही सीक्वेंस सेम क्रोमोसोम पे रिपीट हो रहा होगा, लेकिन फ़र्क किस में आता है, नंबर में।
अब नंबर में जो फ़र्क है ये काम कर जाता है मेरे लिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में। अब यही जो सीक्वेंस मैंने बोला ना, मेरे अंदर भी रिपीट है, आपके अंदर भी रिपीट है। हो सकता है मेरे अंदर ये छः बार रिपीट हो और हो सकता है आपके अंदर ये सौ बार रिपीट हो। सीक्वेंस यही रहेगा, नंबर ऑफ रिपीट्स अलग अलग हो सकते हैं जिसकी हेल्प से हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करते हैं। जनरली बात करें, ये पूछोगे कहाँ प्रेजेंट है, तो अभी अभी हमने देखा था ना क्रोमोसोम बना के कि यहाँ पे दो जीन है, एक जीन ए है, एक जीन एक्स है। अब मान लो कि मेरे अंदर ये लगभग चार बार रिपीट है, चार बार रिपीट है तो बना देते हैं भाई, एक दो तीन चार, चार बार रिपीट है, एक और क्रोमोसोम बना लेते हैं, ए जीन प्रेजेंट है, एक्स जीन प्रेजेंट है। अब यही वाला जो रिपीट है किसी दूसरे एक्स पर्सन में ये रिपीट है कम से कम आठ बार, एक दो तीन चार पाँच छः सात, चलो सात बने हैं, सात बार रिपीट है ये। अब आप कहोगे कि मैम यहाँ तो चार बार था, यहाँ पे ये सात बार रिपीट हो गया, तो एक्स ने अपनी पोजीशन छोड़ी या ए ने अपनी पोजीशन छोड़ी? तो भाई जगह नहीं बदलती जीन की। क्या होता है कि यहाँ पे एडजस्टमेंट होता है। अगर यहाँ पे हमने बोला ना ये आपको पर्पल से दिख रहे हैं जो चार रिपीट्स, बाकी जगह इन्होंने भरी हुई है शॉर्ट रिपीट्स ने, पूरा भरा हुआ है। सेम इसी तरह अगर सात बार ये वाला रिपीट है तो बाकी जगह जो खाली है वो किसने भर दी, शॉर्ट रिपीट ने। तो बैलेंसिंग चलती है। तो यही रिपीट्स काम आते हैं। अब इन रिपीट्स का एक फ़ायदा है कि इन रिपीट्स के पास ना, जैसे हमने बात करी यहाँ पे इस पर्टिकुलर पोर्शन में आप देखो तो इन रिपीट्स के पास है रिस्ट्रिक्शन साइट। ये वो जगह है restriction endonuclease, molecular scissors, biotech में पढ़ेंगे, यहाँ से आप इसे कट कर सकते हो, तो ये आपके लिए फ़ायदा करेंगे। और अब हम चलते हैं पूरे प्रोसीजर पे। पहले जितना यहाँ लिखा हुआ है इसको ध्यान से समझ लो क्या क्या बात ये बोल रहे हैं। DNA fingerprinting involve identifying difference in some specific regions in DNA sequence called as repetitive DNA. Repetitive DNA का यूज करेंगे because in this sequence a small stretch of DNA is repeated many times. Repeat sequence में क्या है कि डीएनए का एक छोटा सा रिपीट जो है वो बहुत बार रिपीट हो रहा होगा और इसी को हम क्या बोलते हैं, variable number of tandem repeats. Tandem का मतलब ध्यान रखना कि बैक टू बैक रिपीट्स, एक के बाद एक, एक के बाद एक, बिल्कुल भी गैप कॉमा कुछ भी नहीं होगा। The repetitive DNA are separated from bulk genomic DNA as different peak during density gradient centrifugation. जब यहाँ पर हम ये वाला ग्राफ बनवाते हैं, डेंसिटी ग्रेडियंट करवाते हैं, तो डीएनए सेपरेट हो जाता है सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद। बल्क डीएनए सैटेलाइट अलग दिखता है। Bulk DNA forms major peak and other small are called satellite DNA. These repeat, repetitive DNA sequence show high degree of polymorphism. यही जो हमारे पास रिपीट्स हैं ये पॉलीमॉर्फिज्म दिखाते हैं। वही बात कि आपके अंदर सात बार रिपीट है, मेरे अंदर चार बार रिपीट है, इसी को हम पॉलीमॉर्फिज्म बोलते हैं।
And form the basis of DNA fingerprinting. The DNA from every tissue, अब देखो डीएनए हर टिश्यू से लिया जा सकता है, जैसे बात कर रहे हैं blood, hair follicle, skin, bone, saliva, sperm, कहीं से भी लिया जा सकता है from an individual. Show the same degree of polymorphism. ये कैसा दिखाएँगे? सेम डिग्री दिखाएगा पॉलीमॉर्फिज्म की। They become very useful identification tool in forensic application. अब यहाँ अगर हम बात करें ब्लड में, ब्लड के बारे में अगर आपको याद हो, ब्लड में हम, हम बोलते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं। फॉर्म्ड एलिमेंट में आता है हमारे पास WBC, RBC and platelet. तो अगर ब्लड की बात कर रहे हैं ना कि आपको ब्लड में से डीएनए निकालना है, तो हमेशा ध्यान रखना कि यहाँ पे डब्ल्यूबीसी की ज़रूरत होनी चाहिए, क्योंकि आरबीसी के पास न्यूक्लियस नहीं होता। आरबीसी के पास न्यूक्लियस नहीं है तो डीएनए कहाँ से लाओगे? हेयर फॉलिकल की बात करें, वैसा नहीं कि एक बाल चलेगा और उससे आप डीएनए निकाल लो, बाल और उसके साथ उसकी जो रूट है, जड़ होगी, तभी आप यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर पाओगे। बाकी सारी चीज़ें कॉमन है, वो आप देख सकते हो, हर एक में से आप आराम से आइसोलेट करोगे। अब देखो यही जो पॉलीमॉर्फिज्म है अराइज ड्यू टू म्यूटेशन। अब यही जो रिपीट्स की बात करी ना, वेरिएबल नंबर चार है, सात है, आठ है, पंद्रह है, हज़ार है, ये सब हुआ है म्यूटेशन की वजह से। In DNA polymorphism, more than one variant at a locus occur in human population with a frequency greater than 0.01. DNA fingerprinting can be prepared from extremely minute amount of blood, semen, hair, bulb and other cells of the body. तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो लोकस तो सेम ही रहा। लोकस क्या बोलते हैं? जीन का एड्रेस, लोकस जीन का एड्रेस। तो ए जीन और एक्स जीन, इन दोनों के लोकस के बीच में ही प्रेजेंट है, एक जगह फिक्स है। अगर मैं बोलूँ ना ये क्रोमोसोम नंबर मेरा वन था, अगर ये क्रोमोसोम नंबर मेरे पास वन था तो आपका भी ये क्रोमोसोम नंबर वन का ही डिस्कशन किया है। ऐसा नहीं है कि मेरा क्रोमोसोम नंबर वन है और आप अपना लेके आ रहे हो इलेवन वाला कि हम तो अलग अलग पढ़ाई करेंगे, ऐसा नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं, the technique of DNA fingerprinting was initially developed by Alec Jeffrey. अब जनरली बात करें तो एलेक जेफरे ने डेवलप किया था। इन्होंने यूज़ किया था सैटेलाइट डीएनए का as probe that show very high degree of polymorphism. Probe के बारे में डिस्कशन करेंगे अभी कि प्रॉब क्या होता है। और इंडिया में बात करें तो ये टेक्निक जो है इंडिया में लालजी सिंह लेकर आए थे, एनसीईआरटी पे नोट कर लो, लालजी सिंह।
इंडिया में जिन्होंने इस टेक्निक को बहुत डेवलप किया वो लालजी सिंह थे। नेक्स्ट आता है the technique used as earlier involve southern blotting hybridization using radioactive label VNTR and probe. Major steps are as follows. तो यहाँ पे पहले प्रॉब के बारे में थोड़ी सी कहानी सुन लो कि प्रॉब क्या होता है। देखो भाई, प्रोब के बारे में बात करते हैं, प्रॉब क्या है। प्रॉब के लिए इन्होंने क्या बोला, रेडियो एक्टिवली लेबल है। अब रेडियो, रेडियो एक्टिवली लेबल्ड कैसे कराते हैं हम इसे? हम इसे रेडियो एक्टिवली लेबल्ड करवाते हैं by the help of radioactive nitrogen. Radioactive nitrogen की हेल्प से हम काम करवाते हैं। अब देखो प्रोब है, डीएनए बोल रहे हैं, radio actively labelled DNA use करा था इसके लिए। अब यहाँ ध्यान रखना है इस प्रोब को बनाने का मकसद क्या होता है। यहाँ पे आप देखो, देखो भाई ये था ना मेरे पास variable number of tandem repeats, मुझे इसका सीक्वेंस प्रेजेंट पता था, मुझे इसका सीक्वेंस पता था। तो प्रोब में मैंने क्या किया, यही सीक्वेंस उठाया और इसको रेडियो एक्टिवली बनवाया, इसके जैसा ही, इसका कॉम्प्लीमेंट्री आप बोल सकते हो, रेडियो एक्टिवली लेबल करवा दिया। मैं यहाँ पे सीक्वेंस जानती थी, ये ध्यान रखना है आपको, सीक्वेंस पता था इसीलिए मैं प्रॉब बनवा पाई, क्योंकि मेरे को पता था A T G C C A C T A ये सीक्वेंस प्रेजेंट है। तो इसी सीक्वेंस की हेल्प से हमने यहाँ प्रॉब बनवाया, रेडियो एक्टिवली लेबल डीएनए है, यहाँ पे लेबल जो है वो नाइट्रोजन की हेल्प से किया गया, और दूसरा आप बोल सकते हो कि यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री बनवाया गया, कॉम्प्लीमेंट्री रेडियो एक्टिव डीएनए। अब इसका यूज़ देखना कि इसकी ज़रूरत कहाँ आई। प्रॉब बनवा के रख लिए, अब देखो क्या होगा यहाँ पे। अब हम चलते हैं मेथड की तरफ। आपको करवाना है यहाँ पे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए सबसे पहले डीएनए चाहिए, यानी कि किसी भी सेल जो भी आपको किसी क्राइम सीन पे मिला है या फिर जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन आया है, जो आपके पास सैंपल है, उस सैंपल में से डीएनए को आइसोलेट करना। डीएनए को आइसोलेट करते हैं और आइसोलेट करने के बाद हम एम्प्लीफिकेशन करते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन से। अब एम्प्लीफिकेशन का फ़ायदा क्या है, देखो कि आपने किसी क्राइम सीन से डीएनए एक्सट्रैक्ट करा, ये आपको मिल गया, डबल स्टैंडर्ड डीएनए आपने एक्सट्रैक्ट करा, आपको मिल गया। अब इसके बाद किसी वजह से ये ख़राब हो गया, ये इसमें प्रॉब्लम हो गई, टूट फूट गया, काम का नहीं रहा बेसिकली, तो दोबारा थोड़ी क्राइम, क्राइम सीन पे जाओगे, दोबारा से थोड़ी डीएनए ढूंढोगे। तो क्या करते हैं कि यहाँ पे आइसोलेट करवाया, अब इस डीएनए का पॉलीमरेज चेन रिएक्शन करवा दो, इसकी मल्टीपल कॉपीज बनवा लो, एक खराब हो गई, दो खराब हो गई, चार खराब हो गई, कुछ तो प्रेजेंट होगा, आगे आप काम तो कर पाओगे।
Second, DNA cut into fragment with restriction enzyme. DNA जो लाए थे उसके टुकड़े करवाए। डीएनए जहां पर हमने बात करी है वही रिपीट्स के सीक्वेंस जिसके पास रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की साइड होती थी, लाए हैं और उसके हमने कट करवाया, टुकड़े करवाए रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से। अब डीएनए टुकड़े करवाने के बाद हमने इसको इलेक्ट्रोफोरेसिस भेजा। इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक पढ़ेंगे जहाँ पे ये सारे जो सेपरेटेड थे फ्रेगमेंट, जो छोटे-छोटे टुकड़े करवाए डीएनए के, ये सारे एक दूसरे से सेपरेटेड हो गए और इसे हमने स्टेन कर लिया विद अ डाई। अब देखो ये क्या होता है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। वैसे हम पूरा डिटेल में डिस्कशन करेंगे इसका बायोटेक में। देखो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से आपने डीएनए कट करवाया, डीएनए कट करवाने के बाद हमें सेपरेट करना था साइज के अकॉर्डिंग। इन वेल्स के अंदर हमने डीएनए डाला और यहाँ हमने देखा कि हमारा डीएनए जो है वो साइज के अकॉर्डिंग सेपरेट होता चला गया। सबसे, सबसे छोटा वाला फ्रेगमेंट आपको किस पोल पे मिल रहा है? सेकंड वाले पे। सबसे बड़ा वाला नेगेटिव, क्योंकि डीएनए के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और यहाँ पे ये अगारोस जेल का प्लेट है। अगारोस जेल में प्रेजेंट होते हैं बहुत छोटे-छोटे से पोर्स। तो जैसे ही आपने ये रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से डाइजेस्ट हुआ डीएनए डाला इन वेल्स में, यहाँ पे आपने बैटरी ऑन किया और बैटरी ऑन करते ही आपने देखा कि इन पोर्स से सबसे छोटा वाला फ्रेगमेंट जो है, क्योंकि नेगेटिवली चार्ज है और सबसे छोटा है, आराम से मूव करके जा सकता है, पॉजिटिव टर्मिनल पे गया और इधर आया नेगेटिव टर्मिनल। अब यहाँ पे सेपरेशन तो करवा लिया आपने, सेगमेंट करवा लिए डीएनए के अलग-अलग, आपने फ्रेगमेंट अलग-अलग निकलवा लिए साइज के अकॉर्डिंग। लेकिन यहाँ ध्यान दो कि डीएनए आपने आइसोलेट किया, कट करवाया और इलेक्ट्रोफोरेसिस में सेपरेट कराया। इन तीनों केसेस में डीएनए कैसा है? डबल स्टैंडर्ड है। डीएनए डबल स्टैंडर्ड है। तो यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो ये क्या है? Double stranded DNA. अब आपने तो पहले प्रॉब बनवा रखा है, कॉम्प्लीमेंट्री रेडियो एक्टिव डीएनए बनवा रखा है सीक्वेंस देख के, तो वो थोड़ी बाइंड कर जाएंगे। करना क्या पड़ेगा, ये जो डबल स्टैंडर्ड है इसको सिंगल स्टैंडर्ड करो, और सिंगल स्टैंडर्ड यहाँ पर हम करते हैं इसे। Double stranded DNA is then split into single stranded using alkaline chemical. यहाँ पर हम एल्कलाइन केमिकल्स का बेसिकली बात करें तो बफर का यूज करते हैं ताकि ये जो डबल स्टैंडर्ड है ये यहाँ पे सिंगल स्टैंडर्ड हो जाए। इसके बाद जो सेपरेटेड डीएनए सीक्वेंस है इसको हम एक जेल से दूसरे जेल पे ट्रांसफर करते हैं, जिसे हम सदर्न ब्लॉटिंग बोलते हैं। अब ये ट्रांसफर क्यों करना पड़ता है?
यहाँ पे ध्यान दो, जनरली अगर हम बात करें अगारोस जेल ना बहुत डेलिकेट सा है, बहुत नाजुक सा है, टूट फूट हो सकती है, आप एक जगह से दूसरी जगह रखने भी जा रहे हो तो भी ख़राब हो सकता है। तो इसके पास डीएनए थोड़ी छोड़ दोगे, तो हम क्या करते हैं, हम इसे करवाते हैं सदर्न ब्लॉटिंग से सेपरेट। एक कंटेनर लिया, इस कंटेनर के ऊपर एक बर्तन उल्टा करके रखा, ठीक है, बेस तैयार करा, प्लेटफॉर्म तैयार किया एक, चारों तरफ इसमें यहाँ पे क्या भर दिया है, बफर, पानी वगैरह नहीं लेना है, बफर लेना है। बफर फिल किया, बहुत सारा फिल्टर पेपर लिया, फिल्टर पेपर रखा, फिर इसके ऊपर बहुत सारा फिल्टर पेपर रखना है। फिल्टर पेपर रखने के बाद आपने यहाँ पे अगारोस जेल रखा। अगारोस जेल रखने के बाद इसके ऊपर जो मेम्ब्रेन रखी है वो है नाइट्रोसेल्यूलोज। एक के ऊपर एक, बिल्कुल भी गैप नहीं आना चाहिए, एयर बबल नहीं आना चाहिए। और इसे रखने के बाद फिर आपने बहुत सारा फिल्टर पेपर रखा है इसके ऊपर और इसे एक वेट से दबा दिया। तो ऐसे में क्या होगा, यहाँ पे filter paper, filter paper, buffer यहाँ पे कैपिलरी मूवमेंट शो करेगा। कैपिलरी मूवमेंट से ये जो अगारोस जेल के ऊपर, ये क्या है ग्रीन वाला अगारोस जेल, ये अगारोस जेल से ट्रांसफर कहाँ हो जाएंगे सारे के सारे डीएनए के फ्रेगमेंट, ये सब चले जाएंगे नायलॉन मेम्ब्रेन पे, जिसे हम नाइट्रोसेल्यूलोज मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। तो अब मेरे पास नायलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर डीएनए आ चुके हैं। डीएनए आने के बाद अब यहाँ पे अगला स्टेप है, यहाँ पे यूज आएगा प्रॉब का। तो नायलॉन शीट पे आ गए हैं और सारे के सारे सिंगल स्टैंडर्ड हैं, ये सारे के सारे सिंगल स्टैंडर्ड है। तो यहाँ पर अब क्या करा जाएगा, जब ये सब सिंगल स्टैंडर्ड ही बन चुके हैं और नायलॉन मेम्ब्रेन पे आ गए, इसके ऊपर हम डाल देंगे प्रॉब। प्रॉब जो हमने सीक्वेंस बनवा के रखा था, रेडियो एक्टिवली लेबल था और जो सिंगल स्टैंड हुआ है उसके कॉम्प्लीमेंट्री है। तो जैसे ही आप प्रॉब डालोगे, प्रॉब उसके बाद एक्सरे फिल्म यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ऑटो रेडियोग्राफ से X-ray film is expose to nylon sheet gives dark band of probe side and the hybridized fragment are detected by autoradiography. अब यहाँ पे देखना, यहाँ समझने की कोशिश करना होता क्या है। ये मेरे पास पूरा नायलॉन का मेम्ब्रेन है। इस नायलॉन के मेम्ब्रेन पे अगर इस स्ट्रैंड की बात की जाए तो सिंगल स्टैंडर्ड हो चुके हैं, कुछ इस तरह से यहाँ पे स्ट्रैंड्स जो हैं प्रेजेंट हैं, ठीक है। अब हमने बनवाए थे प्रॉब, प्रोब हम इस कलर से दिखा रहे हैं। तो प्रोब ना वहीं जाके बाइंड करेगा जहां उसकी कॉम्प्लीमेंटैरिटी होगी, कॉम्प्लीमेंट्री होगा। तो प्रोब ने जहां जाके बाइंडिंग करी वहां से क्या आती नजर आएगी, रेडियो एक्टिविटी। तो मुझे इस तीन जगह से रेडियो एक्टिविटी आती नजर आ रही है। मैंने इसी तीन जगह की रेडियो एक्टिविटी को ध्यान रखा, तो मैंने बोला एक बैंड मुझे यहाँ मिला, दूसरा बैंड यहाँ है और तीसरा बैंड यहाँ है। तो इस प्रोब की हेल्प से, रेडियो एक्टिविटी की हेल्प से मैं क्या जनरेट कर पाई, Banding pattern. Banding pattern generate कर लिया। अब यहाँ देखो सेम पूरी टेक्निक यूज करके मेरे को जो क्राइम सीन से मिला था, क्राइम सीन से जो मेरे को डीएनए मिला था, वहाँ मैंने उसकी पूरा एक बैंडिंग पैटर्न जनरेट कर लिया इसी टेक्निक को फॉलो करते हुए। तीन सस्पेक्ट थे जिनके ऊपर शक था कि वो हो सकते हैं, तो उनका भी डीएनए लिया गया और यहाँ पे सेम प्रोसेस यूज करके आइसोलेट किया, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट किया, इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाया, एल्कलाइन बफर में डाला, सिंगल स्टैंडर्ड प्रॉब दिया, बाइंडिंग देख, बाइंडिंग देखी, ऑटोरेडियोग्राफी से डिटेक्ट किया कि कहाँ पर रेडियो एक्टिविटी आ रही है और फाइनली बैंडिंग पैटर्न ऑब्जर्व हुआ। तो यहाँ पे तीनों का तैयार कर लिया। अब यहाँ देखो पहला आपको ये नजर आ रहा है, यहाँ देखो सस्पेक्ट वन के इस पर्टिकुलर पोजीशन पे कोई भी पैटर्न नहीं है, लेकिन सस्पेक्ट टू में प्रेजेंट दिख रहा है। इसी तरह सस्पेक्ट थ्री में थोड़ा सा नीचे है लेकिन एक्यूरेट उस पोजीशन पे नहीं है। क्राइम सीन से जो मिला सेकंड बैंडिंग पैटर्न ये वाला मैच कर गया, यहाँ भी मैच कर गया, यहाँ कुछ नहीं है। सेम इसी तरह से अगर आप यहाँ ध्यान दें, ये वाला बैंडिंग पैटर्न यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। तो अगर आप देखो ना तो एक या एक से ज़्यादा बैंडिंग पैटर्न मिल सकते हैं। तो हम एक दो नहीं देखते, हम सबको मैच करते हैं। अगर सारे मिल रहे होंगे तभी हम यहाँ पे पता लगा पाते हैं। तो अगर आप इसी तरह से मैच करो तो आपको ये जो क्राइम सीन से मिला हुआ है सैंपल जो आपने लिया था वो किससे मिल रहा है पूरी तरह, वो सस्पेक्ट टू से मिल रहा है। बिल्कुल सेम बेंडिंग पैटर्न आ रहा है। इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि अगर जो क्राइम सीन पे कलेक्ट किया है वो एक्चुअल में क्राइम किसने किया है, सस्पेक्ट टू ने। तो क्राइम केसेस हो गए, रेप केसेस हो गए, पैटर्नल डिस्प्यूट पता लगाना कि कौन सा फादर, यहाँ पे पैटर्नल डिस्प्यूट बेटे बच्चे के बारे में पता लगाना कि उसके फादर या मदर कौन से हैं, तो हम यूज़ करते हैं इन्हीं सब टेक्निक्स का। और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक है क्योंकि एट प्रेजेंट काफ़ी ज़्यादा यूज़ में है, अलग अलग तरह से बहुत से केसेस में हेल्प करती है। इवन क्राइम सीन के केसेस में तो सबसे ज़्यादा यूज़ आता ही आता है इसका। और अगर हम बात करें यहाँ पे DNA fingerprinting help in identifying the true father, biological father का पता लगाना, क्रिमिनल और इसी के साथ साथ जो प्रॉब्लम हमारी इवोल्यूशन से रिलेटेड है वहाँ पर भी हेल्प कर जाती है। और इस तरह से हम डिफरेंट अपने बारे में बात करें तो काफ़ी चीज़ें पता लगा पाते हैं। यहाँ पे biological father, criminal and evolution से रिलेटेड कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे पता लगाए जा सकते हैं इसकी हेल्प से। तो ये लेक्चर हमारा यहीं कंप्लीट होता है। होप आपको हर एक टॉपिक क्लियर रहा होगा। आज के लेक्चर में बात करें तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग बहुत आराम से बहुत डिटेल में समझा है। साथ साथ हमने यहाँ पे ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट पढ़ा है। होप आपको टेक्निक्स क्लियर रही होंगी। दोबारा ज़रूर पढ़ना, दोबारा ज़रूर देखना, क्योंकि टॉपिक्स ऐसे हैं कि इतना सारा इस चैप्टर में उलझता है। पहली बार अगर पढ़ रहे हो तो पक्का उलझेगा, लेकिन मैं मान के चल रही हूँ कि बोर्ड आ गए हैं, पहली बार तो नहीं पढ़ा होगा, पहली बार नहीं पढ़ा होगा। तो यहाँ पे आपका रिवीजन हो रहा है। एनसीईआरटी पढ़ लेना, एनसीईआरटी की एक एक लाइन आपको समझ आ जाएगी। पूरी एनसीईआरटी कवर करने की कोशिश की जाती है कि आपका बेनिफिट हो सके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और CUET पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप अच्छा स्कोर कर सको। तो इसी तरीके के लेक्चर अगर आपको और डिटेल में समझने हैं और सीखना है तो आप क्या कर सकते हो, हमारा Sambhav Batch चल रहा है, 2023 बैच है, डेडिकेटेड है CUET के लिए। फटाफट से आप इसे ज्वाइन कर लो, एनरोल कर लो। और यहाँ पे आपको ई बुक्स मिलेंगी। ई बुक्स के साथ साथ यहाँ आपको प्रैक्टिस करने के लिए ई बुक्स तो मिल रही हैं, सेक्शन आपके तीनों कवर करवाए हैं, लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश हो, डोमेन्स की बात करें section two commerce humanity science, या फिर सेक्शन थ्री general test की बात करें तो ये तीनों चीज़ें आपकी हम कवर करवा रहे हैं। करना क्या है, बैच को फटाफट से ज्वाइन कर लो। लास्ट ईयर बहुत से बच्चे कनेक्टेड हुए थे, उन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी और अपने ड्रीम कॉलेज में अच्छे कोर्सेज में एडमिशन लेके बैठे हैं। और इस पूरा बैच आपको कितने में मिल रहा है, फोर ट्रिपल नाइन में पूरा बैच है, इतना रीजनेबल प्राइस में है। फटाफट से ले लो और अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दो। अब बैच अगर आपको परचेस करना है तो आपको करना क्या पड़ेगा, गूगल प्ले स्टोर पे जाके सर्च करोगे learnkaro the live learning app मिल जाएगा, इसको डाउनलोड करना। डाउनलोड करने के बाद जब ओपन करोगे ना, आपको यहाँ पे दो चीज़ें नज़र आएंगी, एक फ्री बैच है, एक हमारा पेड बैच है। फ्री बैच की बात करें तो हमारा वन रुपी बैच चल रहा है, इसे आप परचेज कर सकते हो। रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से बेस्ट है, जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ में डोमेन्स पे अपनी कमांड बनाई है उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। यहाँ पे आपको पीडीएफ मिलते हैं, डेली लाइव क्लासेस जो हैं आपकी यूट्यूब पे हो रही हो रही हैं उसके इंक नोटेशन के आपको पीडीएफ मिल जाते हैं। प्रैक्टिस करने के लिए मॉक है आपके पास, यहाँ पीवाईक्यू कवर करवाए हुए हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं, तो आप इसे फटाफट से एनरोल करवा सकते हो। इतने प्राइस में कुछ भी नहीं मिलता और आपको यहाँ गारंटी दे रहे हैं CUET करवाने की। बस चाहिए क्या, आपका सपोर्ट। रेगुलरिटी इंपॉर्टेंट है, रेगुलर रहोगे तो ही ये चीज़ें हो सकती हैं। और पेड बैचेस की बात करें तो जिन्हें बहुत डिटेल में चीज़ें सीखनी है वो एनरोल करवा सकते हैं हमारे पेड बैचेस में। राइस बैच चल रहा है, Sambhav Batch है और डेडिकेटेड है 2023 के लिए। रिकॉर्डेड लेक्चर मिलते हैं यहाँ पे आपको, ताकि आप अपने अकॉर्डिंग पढ़ सको, इतना कई घंटा लाइव क्लासेस नहीं देखना पड़ता है।
अपने सेल्फ स्टडी के टाइम पे लेके बैठे, टॉपिक देखा कि हाँ ठीक है समझ आ गया, एनसीईआरटी पढ़ी, एमसीक्यू लगाए, टॉपिक तैयार हो जाएगा इस तरह। और इसी के साथ telegram channel CUET by Gokul Chhabra के नाम से मिल जाएगा, सर्च करोगे फटाफट से ज्वाइन कर लो, डेली इन्फॉर्मेशन मिलती है लाइव क्लासेस की आपको यहाँ। और इसी के साथ साथ जितना कॉलेज से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है सब कुछ एक प्लेस पे मिल रहा है, तो फटाफट से ज्वाइन कर लेना। Hope you like it, thank you very much. आज का लेक्चर आपको समझ आया होगा, अच्छे से क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट लेक्चर की बात करें तो हम एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे। एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए करना क्या है, किताब पढ़ के आ जाना एक बार, एनसीईआरटी पढ़ लेना जो टॉपिक क्लियर नहीं है, लेक्चर्स कवर किए गए हैं उन लेक्चर्स को देखना, टॉपिक दोबारा समझना, एनसीईआरटी पढ़ना और हम फिर प्रैक्टिस करेंगे MCQ. Hope you like it. Thank you very much for watching. Take care. Bye bye.